Hey everyone and happy new year to all of you and I hope you all are doing well. So so, आज मैं आप लोगों के साथ एक party guest makeup look share कर रही हूँ। वैसे ये वाला लुक मैंने न्यू ईयर के लिए मैंने क्रिएट किया है। सो, अभी ना मैं यहाँ पे इनकी आईब्रो फिल कर रही हूँ और आईब्रो फिल करने के लिए मैं यहाँ पे ब्राउन कलर की एक जेल आईब्रो फॉर्मेट पोमेट यहाँ पे मैंने लिया है और मैंने दोनों आईब्रो पे मैंने आईब्रो फॉर्मेट यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। और इनकी जो आईब्रो है बहुत ही अच्छी है और लेकिन इन्होंने आईब्रो थ्रेडिंग उन्होंने नहीं करवाई थी। सो इस वजह से मैंने अभी ना मैं यहाँ पे पहली बार मैं फ़र्स्ट में आई makeup से स्टार्ट कर रही हूँ और आईब्रो फिल होने के बाद मैं अभी यहाँ पे एक स्टिक फाउंडेशन से ना उसे शार्प कर रही हूँ। आईब्रो को शार्प करने से बहुत ही अच्छा लगता है क्योंकि उन्होंने थ्रेडिंग भी नहीं करवाई थी। सो इस वजह से मैंने इनके आईब्रो को और ज़्यादा शार्प बनाने के लिए मैंने एक ओलिविया पेन स्टिक यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ उसे शार्प बनाने के लिए। नेक्स्ट स्टेप में मैंने यहाँ पे उनकी आई makeup क्रिएट करने के लिए अभी मैं यहाँ पे बेस लगा रही हूँ। उसी जो मैंने शार्प बनाने के लिए उनके आईब्रो को शार्प बनाने के लिए जो मैंने बेस मैंने लिया था उसी बेस से मैं उनकी आईलिड पे मैं यूज़ कर रही हूँ। और अभी मैं एक गीले ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से मैं उसे सारे जो भी बेस मैंने लगाए हैं उसे मैं अभी ब्लेंड कर रही हूँ। आप यहाँ इसके जगह कोई कंसीलर या फिर फाउंडेशन भी ले सकते हो। सो, जो भी मैंने आई शेडो बेस मैंने लगाए हैं यानी कि जो भी कंसीलर या फिर फाउंडेशन आपने लगाए हैं उसे सेट करने के लिए अभी मैं यहाँ पे एक लूज़ पाउडर से मैं लूज़ पाउडर भी आप यूज़ कर सकते हो या फिर कोई भी ऐसे ट्रांसलेशन पाउडर भी आप उसे यूज़ कर सकते हो उसे सेट करने के लिए। उसके बाद अभी आई makeup में ना मैं एक बहुत ही लाइटर कलर शेड लेकर ना अभी मैं इनकी लिड पे मैं, मैं उनकी जो क्रीज एरिया है वहाँ पे ब्लेंडिंग कर रही हूँ। और यहाँ पे मतलब बहुत ही लाइट सा मैं एक हेलो स्मोकी आई जैसे मैं क्रिएट करने वाली हूँ। तो बहुत ही पहले मैं बहुत ही एक नेचुरल शेड से उनके आईलिड के ऊपर मैं ब्लेंड कर रही हूँ। उसके बाद एक ग्रीन कलर की शेड को लेकर यानी कि उनकी जो मतलब उनकी जो ड्रेस का जो कलर है वो एक ग्रीन था मतलब उतना ज़्यादा ग्रीन नहीं, एक लाइटर ग्रीन था, लेकिन उनकी ड्रेस की कलर की मैचिंग से मुझे मिल नहीं रहा था। तो मैंने थोड़ा सा डीप ग्रीन कलर शेड को लेकर उनकी इनर और आउटर कॉर्नर पे मैंने अच्छा से मैंने उसे ब्लेंड किया है। उसके बाद अभी ब्लेंड हो जाने के बाद अभी मैंने बीच मैंने एक कट क्रीज बनाई है, जो बीच में मैंने एक कट क्रीज बनाई है और यहाँ पे मैं गोल्डन शिमरी पिगमेंट को मैं यहाँ पे मतलब प्लेस करूँगी। जैसे कि आप देख सकते हो एक मैंने हाथों पे थोड़ा सा गोल्डन शिमरी पिगमेंट जिसे कहते हैं, सो उसे मैं लेकर उनकी लिड के मतलब जो यानी कि उनकी जो बीच की जो कट क्रीज मैंने बनाई है वहाँ पे मैं प्लेस कर रही हूँ। और उनके ड्रेस पे ना थोड़ा बहुत गोल्डन स्टोन वाली काम उनकी मतलब ड्रेस पे था, सो इस वजह से ना मैंने उनके आई makeup में भी गोल्डन और ग्रीन उन दोनों को मिक्स करके एक हेलो स्मोकी आई जैसे मैंने लुक क्रिएट करने की कोशिश की है।
उसके बाद साइड में जो एडजस्ट हैं, जैसे कि कट क्रीज करने के बाद एक एडजस्ट आ जाता है, उसे ब्लेंड करने के लिए मैंने एक ब्लेंडिंग लुक क्रिएट करने के लिए दोनों साइड से मैंने उसे ब्लेंड किया है। उसके बाद अभी मैं यहाँ पे लाइनर ड्रॉ कर रही हूँ। लाइनर पे मैं कोई भी विंग्स लाइनर नहीं ड्रॉ कर रही हूँ, बहुत ही बेसिक से लाइनर ड्रॉ कर रही हूँ, क्योंकि विंग्स लाइनर अभी इतना ज़्यादा ट्रेंडिंग में नहीं है। और अभी मैं यहाँ पे इनकी आँखों पे ना मस्कारा लगा रही हूँ। जो मैंने लाइनर मैंने ड्रॉ किया था वो मैं ना ऑफ कैमरा मैंने उसे थोड़ा बहुत मतलब ब्लेंडिंग कर दिया, क्योंकि इस वक्त ना मेरे एक क्लाइंट आ गए थे फेशियल करने के लिए अपने पार्लर पे, थोड़ा बहुत इसलिए मुझे प्रॉब्लम हुआ। तो वो मैंने ऑफ कैमरा थोड़ा बहुत ब्लेंडिंग हो गया, मुझे पता ही नहीं चला, शूट नहीं हो पाया वो। उसके बाद ना उनके फेस में मैं भी यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ सिरम, जो कि एक गुड वाइब्स की रोज़िव सिरम है। सिरम लगाना क्योंकि ठंड का मौसम है, सिरम लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है स्किन को हाइड्रेट करने के लिए। नेक्स्ट मैं अभी यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ प्राइमर। प्राइमर पे मैंने कलर बार का प्राइमर आई थिंक मैंने यूज़ किया है। सो अभी मैं यहाँ पे प्राइमर यूज़ कर रही हूँ। सो अभी मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ कलर करेक्टर, जो कि ऑरेंज कलर की एक शेड लेकर मैं उनकी आ, मतलब आंखों के नीचे जो भी उनके फेस पे थोड़ा बहुत मुझे डार्कनेस दिखाई देगा उसी जगह पे मैं कलर करेक्टर को यूज़ करूँगी। आप वैसे तो मेरे क्लाइंट की जो मतलब मेरी जो मॉडल की जो फेस है बहुत ही ज़्यादा क्लियर थी, बहुत ही अच्छी स्किन थी। सो इस वजह से मुझे उनके इस मतलब स्किन पे उतना ज़्यादा डार्क वगैरह नहीं था, तो मुझे उतना ज़्यादा कुछ यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। लेकिन हाँ थोड़ा बहुत मैंने इससे क्या होता है कि ना जो मतलब कवरेज है जो अच्छा आता है और डिस्कलरेशन मतलब जो फाउंडेशन डार्क होने के चांसेस भी नहीं होता। तो मुझे पर्सनली कलर करेक्टर यूज़ करना अच्छा लगता है। सो अभी मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ फाउंडेशन। फाउंडेशन को मैं डॉट डॉट करके उनके सारे फेस पे मतलब पूरे फेस पे अभी मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। उसके बाद अभी मैं ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से जो भी फाउंडेशन मैंने लगाए हैं उनके फेस पे मैं सब कुछ मैं अभी भी यहाँ पे ब्लेंड कर रही हूँ अच्छे से। और अभी मैं यहाँ पे उनकी फेस को कंटूरिंग कर रही हूँ। कंटूरिंग के लिए मैंने थोड़ा बहुत कंटूरिंग को ना ब्लेंड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठंड का मौसम है इसलिए मैं क्रीम कंटूर कर रही हूँ, लेकिन गर्मी के मौसम में क्रीम क्रीम कंटूर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब भी आप कंटूर करते हो तो जो फॉरहेड एरिया और जॉ लाइन के पास जो कंटूरिंग करते हो ना, आप उसे नीचे की तरफ आप ब्लेंड कर सकते हो, यानी कि जॉ लाइन की जगह पे जो आपने कंटूरिंग किया है उसे आप नीचे की तरफ ब्लेंड कर सकते हो। फॉरहेड पे जो जो आपने कंटूरिंग किया है उसे आप हेयर लाइन की तरफ आप ब्लेंड कर सकते हो। तो अभी मैं यहाँ पे नोज़ की जो मैंने कंटूरिंग किए थे, मतलब नोज़ को थोड़ा बहुत पतला दिखाने के लिए और शार्प दिखाने के लिए, तो अभी मैं यहाँ पे उनकी नोज़ को कंटूरिंग कर रही हूँ। मतलब कंटूरिंग करने के बाद अभी मैं यहाँ पे ब्लेंड कर रही हूँ। उसके बाद अभी मैं यहाँ पे ये कर रही हूँ बेकिंग। बेकिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फुल फेस को मैं उतना ज़्यादा पाउडर से मैं मतलब सेट नहीं करती, क्योंकि जो मतलब हमारे जो फाउंडेशन होता है वो वाटरप्रूफ होता है, सो इस वजह से मैं फुल फेस पे पाउडर लगाना अच्छा नहीं लगता। उसके बाद मैंने ऑफ कैमरा मैंने आईलैशेस लगा लिए हैं, अभी मैं उसे एडजस्ट कर रही हूँ। ब्लश और हाइलाइटर ये सारे चीज़ आई थिंक मैंने ऑफ कैमरा मैंने कर लिया है, क्योंकि मेरे पास पार्लर पे काफ़ी ज़्यादा लोग भी थे उस टाइम। अचानक से सारे मतलब लोग आ गए हैं, सो इस वजह से ना पार्लर पे थोड़ा बहुत भीड़ हो गया। तो इस वजह से ना सब कुछ मुझे मैनेज करने में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो रहा था सो इसलिए ऑफ़ कैमरा कुछ कुछ मतलब शूट हो गया। उसके बाद अभी मैं यहाँ पे उनके लिप्स को थोड़ा अच्छे से ड्रॉ करने के बाद लिप डिफाइनर से उसके बाद अभी मैं यहाँ पे लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ। तो अभी ना उनके जो लिप्स को मैं शार्प बना रही हूँ, यानी कि लिपस्टिक लगाते वक्त थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाता है, उसे मैं ठीक करने के लिए बेस से, बेस की मदद से ना उनकी लिप्स को और ज़्यादा शार्प बना रही हूँ। लास्ट पे अभी मैं यहाँ पे उनकी लोअर लैश लाइन पे मैं मस्कारा यूज़ कर रही हूँ और जो नीचे की लैश लाइन पे भी मैंने I think eye shadow मैंने ऑफ़ कैमरा ही मैंने यूज़ कर लिया है। तो हेयर स्टाइल होने के बाद ये है मेरे मॉडल की फाइनल लुक। आई होप कि ये वाला लुक जो है आप लोगों को अच्छा लगा होगा और अगर आप लोगों को कोई वीडियो अच्छा लगे then please do like share and subscribe to my channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye and thank you so much.